मामला शिवपुरी जिले के खनियाधाना थाना क्षेत्र के गुड़र में रहने वाली एक दलित युवती को छात्रावास में काम करने वाले एक मुस्लिम युवक ने अपने प्यार के जाल में फंसा लिया है। उसके साथ दुष्कर्म भी करता रहा। इस बात का खुलासा तब हुआ जब दलित युवती एकाएक घर से लापता हो गई। छात्रावास से छोटू खान उर्फ अड्डे भी लापता हो गया। इसकी भनक हिंदू संगठनों को लग चुकी थी। दोनों को युवक युवती खनियाधाना के बस स्टैंड से भागते देख हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने पुलिस को पकड़वा दिया। पुलिस ने दोनों को पकड़कर थाने ले गई, जहां युवती के बयानों के आधार पर पुलिस ने छोटू खान उर्फ अड्डे के खिलाफ एससी एसटी एक्ट सहित दुष्कर्म की धाराओं में मामला दर्ज करते हुए जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार छोटू खान गांव के छात्रावास में कई वर्षों से काम करने लगा था। इसी दौरान छोटू खान की नजर छात्रावास के पीछे रहने वाली दलित युवती पर पड़ी। उक्त युवती को समय गुजरते युवक ने अपने प्यार के जाल में फंसा लिया। क्योंकि युवती की उम्र अब 18 वर्ष की है तो माना जा रहा है छोटू ने उसे बालिग होने से पहले ही अपने जाल में फंसा लिया होगा। बालिग होने के बाद छोटू खान ने उसे बहला फुसलाकर शादी के लिए राजी कर लिया और रविवार शाम घर से भगा ले गया। घर से एकाएक लापता हुई युवती के परिजनों ने उसकी तलाश की, तुरंत उसका कोई सुराग नहीं लगा। युवती के लापता होने की शिकायत खनियाधाना थाने में भी दर्ज कराई गई। पुलिस ने युवती की गुमशुदगी दर्ज कर तलाश शुरू कर दी थी। दलित युवतियों को बहला फुसलाकर छोटू खान भगा कर ले गया है। इसकी भनक हिंदू संगठन को भी लग चुकी थी। बीते रोज जब छोटू युवती को लेकर खनियाधाना के बस स्टैंड से भागने की फिराक में था, तभी उन्हें संगठन के कार्यकर्ताओं ने पकड़ लिया। इसकी सूचना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस दोनों को अपने साथ खनियाधाना थाना ले गई। खनियाधाना पुलिस थाने में महिला पुलिस अधिकारी न होने के चलते युवती के बयानों में देरी हुई, जिसके बाद पिछोर थाना में उप निरीक्षक जूली तोमर को युवती के बयान और कार्यवाही को आगे बढ़ाने के लिए बुलाया गया। उप निरीक्षक जूली तोमर ने दलित युवती के बयानों के आधार पर छोटू के खिलाफ एसटी एसटी एक्ट सहित दुष्कर्म की धाराओं में मामला दर्ज कर लिया। युवक और युवती के पकड़े जाने की खबर मिलते ही पिछोर एसडीओपी दीपक तोमर भी खनियाधाना थाना पहुंच गए थे। एसडीओपी का कहना है कि युवती लापता हुई थी। शिकायत के बाद पुलिस युवती की तलाश में जुटी थी। युवती के बयानों के आधार पर आरोपी के खिलाफ एसटी एससी एक्ट सहित दुष्कर्म की धाराओं में मामला दर्ज किया गया।
अनुसूचित जाति समुदाय की है तो उसकी कल गुमशुदगी हुई थी चार तारीख में। आज उसकी दस्तयाबी हुई है तो उसने दस्तयाबी में अपने बयान बताए हैं कि दूसरे समुदाय विशेष का एक व्यक्ति है आरोपी, वो उसको ले गया था परसों, वो डॉक्टर को दिखाने आई थी तो बहला फुसला कर ले गया, उसके साथ कई बार बलात्कार किया है। तो उसकी जो जांच गुमशुदगी पे से हुई थी तो उसके बाद अपराध पंजीबद्ध कर लिया गया है।